नवस्कार में हुश्मानी बिहारी न्यूस में आपका स्वागत है आज है दो सितंबर खबरों के और बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर SBI टेस स्पेसलिस्ट के एडर ओफिसर के 714 रिक्तियों के लिए निकाली अधिसूशना बिहार के सरकार्य स्कूलों में आयोजित होगा तरंग मेधा अब्चब BPSC अध्यक्ष ने कहा सिर्फ 21 सितंबर को होगी BPSC सरसच्वी की पीटी परिक्षा नगर निकाय चुनामें लोगों की नहीं लगेगी ड्यूटी अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की और विस्तार से SBI ने स्पेसलिस्ट कैजर ओफिसर के 714 रिक्तियों के लिए निकाली अधिसूशना State Bank of India ने स्पेसलिस्ट कैजर ओफिसर के कुल मिला कर 714 रिक्तियों पर भरती के लिए नोटिफिकेशन जाड़ी किया है इसके लिए अगर साक्षिर की योगता की बात की जाए तो आवेदक को relevant discipline में graduation या MBA या PZDM या PG या BE या BTEC या ME या M TEC पास होना जरूरी है इच्छुक और योग्य उमिदवार इस नोटिस से जोनी हुई इस समस्त जरूरी जानकाड़ी और आवेदन करनी के लिए इस वीडियो के इसी पेज पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए वेव लिंक पर जरूर क्लिक करें आवेदन करने के अंतिम तारिक 20 सितंबर 2022 है विस्तरी तुजानकाड़ी के लिए आप ओफिशल विपसाइट www.sbi.co.in पर जाकर चेक कर सकते हैं नालंदा ओपन युनिवरसिटी में एद्मिशिन की बढ़ाई गई ती थी नालंदा खुला विश्विद्याले में नामांकन लेनी का सोचरे विद्यार्थियों के लिए एहम सूचना है नालंदा उपन उन्वासिटी में सत्र दोचर 22 और 23 में नामांकन की तिथी को बढ़ा दिया गया है ऐसे विद्यार्थी जो किसी कारण वस नामांकन नहीं ले पाये थे वो अब 15 सितंबर तक शातर शातर आएं विश्विद्याले में असनात कोतर असनातक असनात कोतर डिप्लोमा इंटर एबोम सर्टिफिकेट के विविन पाच क्रमों में नामांकन ले सकते हैं गौरब तिवारी एक पैरा नॉर्मल इंवेस्टिगेटर, UFO-filled इंवेस्टिगेटर और भारत में पैरा नेकसस प्रतिनी धी थे जो रन्वी जैसी के साथ MTV Girls Night Out, Sunny Lyon के साथ Haunted Weekends, आज तक Live India, News 24 Star TV, ZTV, Fear Files, डर की सची तस्वीरे, सीफी के हांटिंग, Australia और Sony TV के भूत आया जै से टिलिविजन शो में दिखाई दिये थे, गौतम तिवारी पैरानॉर्मल रिडियो शो में आती थी और इंडियन पैरानॉर्मल सोसाइटी के CEO और संस्थापक भी थे, गौरब तिवारी का ज़र्म बिहार के पटना जिले में आजवे के दिन 2 सितंबर 1984 को हुआ था, दु गुटने से वो मृत पाये गए, जिसके बाद लोगु द्वारा और विभिन मीडिया में अटकले लगाई जा रही थी कि उनकी मृतियों एक आत्म हत्या थी बिहार के सरकारिय स्कूलों में आयोजित होगा तरंग मेधा उटसब बिहार के सरकार्य स्कुलू में इस महीने की तीन तारीक से लेकर तेरा तारीक तक तरक मेधा उतसब कायोजन होना जा रहा है। अब सफाई कर्मचारी सीखेंगे सफाई के गुर्ण यहां खोला जाएगा परसेक्शन केंद्र अब बिहार के सफाई कर्मचारी सफाई की सेक्षा लेंगे दरसल बिहार के मुझफर पुरजीले में कच्रा प्रवंधन परसेक्शन केंद्र खोला जाएगा जिसमें 9000 वर्ग फूट में बनाया जाएगा इस पर करीब 16 लाख रुपे खर्च किये जाएगे मुजफर पुर्जिले के सक्रा प्रखंड के सक्रा वाजुद पंचायत में 9000 वर्ग फूट में बनने वाला राजिका यह पहला त्याधुनिक किंद्र होगा जहाँ पर सफाई कर्मचारियों को ट्रेनिंग दी जाएगी इसमें गीला, सूखा और प्लास्टिक कच्रा परवंधन के गुर्सी खाये जाएगे ट्रेनिंग सेंटर में एक साथ 80 लोगों को ट्रेनिंग दी जाएगी आपको बताते चुले कि राजपिता महात्मा गानी की जोयनती पर 2 ओक्टुबर को इसका के लिए भी विश्वे से सूविधा है जो गया पहुचकर पिंडदान नहीं कर सकते बिहार स्टेट टूरिज्म डेवलप्मेंट कॉर्परेशन ने देश और विदेश के पिंडदानियों के लिए घर बैठे ही पिंडदान की विवस्थागी है इसके लिए बिहार स्टेट टूरिज्म डेवलप्मेंट कॉर्परेशन ने इपिंडदान का पैकेस तयार किया है इसमें आपको कुल 20,425 रुपे का खर्चा आएगा पैकेस के तहत कोई भी विक्ति अपने घर में रहकर अपने पितरों का पिंडदान करा सकता है और अपने पितरों को मोक्ष दिलाने एहम भूमिका निभा सकता है अगर परिक्षा केंडरों की विवस्ता हो जाती है तो कोई दिकत नहीं है उन्होंने ये भी कहा कि जो परिक्षार थी इस बात से चिंतित थे कि परिक्षा में अनावशक विलंब नहीं हो तो हम 21 सितंबर को परिक्षा लेंगे इस से एक और भी फायदा यह होगा कि UPSC के अभिहर्थी की 18 और 19 को परिक्षा है तो उनको दो दिन का ग्याप मिल जाएगा चौमुखी महादेव मंदिर इस वज़ा से है बेहत खास बिहार में कई दर्शनी एतिहासिक और तिर्थ अस्थल मौझूद है जो कि आपके बिहार पर यचन को यादकार बना सकते हैं उन्हीं में से एक है चौमुखी महादेव मंदिर बसरा बस स्टेशन से 2.5 किलोटर की दूरी पर चौमुखी महादेव मंदिर बिहार के वैशाली जुले में इस्तित एक पवित्र हिंदू मंदिर है या वैशाली में एतिहासिक हिंदू मंदिरों में से एक है और वैशाली में गूमने के लिए प्रसिध अस्थानों में से एक है चौमुखी महादेव या चतुरमुखी महादेव भगवान शिव को समर्पित एक एतिहासिक हिंदू मंदिर है या विक्रमादित चौमुखी मंदिर के रूप से भी जाना जाता है मंदिर में भगवान ब्रह्मा, विश्णू, शिव और सूर्य को समर्पित चार चेह पुर्ण रुपेन तबाह है बच्छवारा मतिहानी और साहिबपुर कमाल का आधा भाग गंगा से जुड़ा हुआ है आज बिहार सरकार के परभाडी मंत्री बेगुसराय आ रहे हैं बिहार सरकार से निवेदन है कि जन जिवन अस्त व्यस्त है घर डूप चुका है फसल डूप कर बरबाद हो चुका है चालग़ो की मृति हो रही है इसलिए बिहार सरकार पूरे बेगुसराय जिली को आपदा प नितिश का पोस्टर वार प्रदेश में दिखा देश में भी दिखेगा नितिश कुमार्टे अब किंद्र सरकार और बिहार में अपनी विपक्षी पार्टे भाजपा पर पोस्टर वार किया है एक और जहां बिहार में एंटिये के साथ गचवंदन तोरने के बाद अब केंद्र में भाजपा को चुनौती देने के लिए मुखमंतर नितिश कमार के 2024 के लोग सभाचुनावें विपक्ष का साजा प्रथानमित्री उमिद्वार बनने की चर्चाओं के बीच पटना में इसेपी के खिलाफ नितिश विपक्ष का चेहरा बनेंगे या नहीं इस पर जद्यू का स्टैंड ये है कि नितिश में प्रथानमित्री बनने के साड़े गुन है लेकिन वो उमिद्वार नहीं है हालांकि जो होर्डिंग लगाए गये हैं वो कुछ और इशारा कर रहा है नगर निकाय चुनाओं में लोगों की नहीं लगेगी ड्वेटी इस बार निकाय चुनाओं में काफी वक्त लग रहा है लेकिन निकाय चुनाओं के तर्यारिया जो शोर से चल रही और इसी महीन निकाय चुनाओं की तारिक भी घुशित कर दी जाएगी इस बीच नगर न लाओ किये गए हैं यह 28 सी सिटंबर को हर हाल में जीली के अधिकारी चुनार सामने प्राप्त कर लेंगे वहीं पहले चुरन के बंसदान के लिए प्रस्रिक्षन 8 अक्टुबर और दूसरे चुरन के लिए मतदान कर्मियों का प्रस्रिक्षन 18 अक्टुबर तक करानी के नर्देश जीलों को दिये गए हैं। उन्हे कोट से बड़ा जटका लगा है अब ये उपरी अदालत में अपील कर सकते हैं। प्रस्रिक्षन 18 अक्टुबर तक कर्मियों का प्रस्रिक्षन 18 अक्टुबर तक कर्मियों को देखते हैं। बिहार में भारी संख्या में पुलिस कर्वी ग्रिश जीले में ही तैनात। उनके ग्रिश जिला में है यह अस्थानांतरन पदस्थापन निती के अनुरूप नहीं है। अब इसके बाद पुलिस मुख्याले के डियाएज जी ने इस संबंध में ग्रिविवा की तरब से जाड़ी आदेश के आलोक में कारवाई सुनिश्वित करने को कहा है। पुलिस मुख्याले ने सभी जीलों के स्पी से कहा है कि वे 10 सितंबर तक अस्थानांतरित कर्मियों को विर्मित करें। प्रचीर से तिरंग फैराने का रह गया है बिहार के विदेविवस्था पर सवाल खड़ा करते हुए। बिहार में पक्ष और विपक्ष की बयान बाज जो लगातार जारी है बिहार में बनी नई सरकार पर विपक्ष भाजपा भी जुबानी हमला बोलने का एक भी मौका नहीं छोड़ रही है। वही भाजपा को मुहतोर जो अब देनी के लिए जद्यू के कदावार नेता भी फ्रंट फूट पड़ाये हुए हैं। इसी कड़ी में ललन सी ने सुशील मोधी पर निशाना साते हुए कहा कि नितिश जी को चुनावती देने से पहले अपने गिरेबान में जहाक लें वो दिन भूल गए जब मंत्री ज्यादालत से सज़ा की कॉपी लेकर भाग गए। दरसल कार्थिक सी के मंत्री पत्से इस्तिफे पर सुशील मोधी ने कहा कि नितिश कुमार पहले ओबर में ही क्लीन बोल्ट हो गया है। अभी तो कार्थिक कुमार का पहला विकेट गिरा है अभी और कई विकेट गिरेंगे जिस पर ललनसी ने पलचवार किया है। हाई कोच ने मांगा जवाव अब तक पत्ना में कितनी कॉल्नियों का हुआ निर्मान और विकास। पत्ना के राजव नगर थाना शेत्र के ने पाली नगर में अवैत तरीके से सरकारी चमीन पढ़ाती क्रमन करने के मामले पर कोच में सुनवाई चल रही है। इसी कड़ी में बीतेरिन सुनवाई करते हुए जस्टिस संदीप कुमार ने बिहार राजव आवास बोड को बताने को कहा है कि अब तक पत्ना में कितनी कॉल्नियों का निर्मान और विकास किया जा रहा है। साथ ही कोट ने राजव सरकार को एमिकस क्यूरी संतोश रिसिंग द्वारा प्रस्तु दलीलों का अगली सुनवाई में जवाब देनी का नरदेश दिया है। सबी पाठ्यों को एकजूट कर एक मंच पर लाना और एकजूट हो कर भारतिय जंता पाठ्यों से मुकाबला करना हमारा लक्ष है। जद्यू संसद्य बोट के अध्यक्ष उपेंद्र कुश्वाहा बीते दिया अच्वार सहीता के उलंगन मामले में कठीहार कोट में पेश हुए। मामला दस साल पुराना है इस दोरान उपेंद्र कुश्वाहा ने ते लंगाना की मुक्ष मंतरी के सियार के भिहार दोरे पर कहा कि आगामे लोगसवा चुनावे में पक्ष को एकजूट करने की कवायद कीच्वारी एक खास करता आगी मंत्रियों के मुद्दे पर सरकार के बैक फुट में आने के सवाल पर जद्यू के वरिस्ट नेता उपनिर कुश्वाहा ने कहा कि सरकार ब्रस्ट उचार के परती कंप्रमाईज मूड में नहीं है इसलिए जब ऐसी बाते सामने आती है तो संबंधित विभाग के मंत्री को हटाया गया है नमबर तीन पर किसी करनी चाहिए बलेवाजी विराच या सूर्या गंभीर ने दिया दिलचस्प जवाब एश्विया कब्दुज और वाइस में हॉंग कोंग के खिलाब सूर्या और विराच की साज़िदारी की जहां हर जगा तारीफ हो रही है वहीं टीम इंडिया के बलेवाज गौतम गंभीर ने एक चौकाने वाला बयान दिया है दरसल गंभीर चाहते हैं कि नमबर 3 पर भारत के लिए सूर्य कुमार यादब बलेवाजी करें गंभीर ने या बयान भारत बनाम होंग कॉंग मैच में कॉमेंटरी के दौरान दिया उनके साथ कॉमेंटरी कर रहे दीप दास गुपता ने भी गंभीर के बयान का समर्थन किया गौतम गंभीर ने कहा कि लोग कहते हैं कि मैं बायस जोगो कर बयान देता हूं लेकिन मौजोदा फॉर्म को देखते हूए भारतिय टीम को सुरी कुमार यादब से नंबर तीर पर बलेवाजी करवानी जाए भारत की इतिहास में आज की तारिक कई कारणों से है दर्स 1946 में भारत की अंतिरिम सरकार का गठन जवाहर लान नेहरू के अध्यक्षता में प्रधार मंत्री की शक्तियों के साथ उपाध्यक्ष के रूप में किया गया था 1984 में भारतिय मोचल और भिनेतरी उदीता गोस्वामी का जन्म हुआ था 1988 में भारतिय क्रिकेटर शांत शर्मा का जन्म हुआ था 1989 में भारतिय पार्श्वगायक इश्मित सीह सोठी का जन्म हुआ था 255 में भारत के परसिद विद्वान, साहितिकार और सिक्षा स्षास्त्री अमरनात ज्राका ने धन हुआ था और आज ही राश्ट्री पोशाहार दिवस सपता के रूप में मनाया जाता है और आज ही के दिन विश्वनारियल दिवस के तौर पर भी मनाया जाता है वारेल खबर में आज हम बात करेंगे इंडिया की जी डीपी पर किये जवारा है दावों के बारे में सोशल मेडिया पर कई तरह की सूछनाय परसारित होती है लिकिन सबी सचो ये जरूरी नहीं है इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे एक ट्वीट के बारे में जिसमें दावा किया चौड़ा है कि तोचर 22-23 में इंडिया की जीडिपी 34.42 ट्रिलियन ने दरसल पी आईवी फैक्ट चेक ने एक ट्वीट का स्क्रिन शाट साज़ा किया है जिसमें एक वेक्ति ने यह दावा किया है कि भारत का जीडिपी क्वाचर 1 यानी की जनवरी फरवरी और मार्च महिने का 34.42 ट्रिलियन है इस दावे को पी आईवी फैक्ट ने फेक बताया है साथी पी आईवी ने कहा कि क्वाचर एक में इंडिया का जीडिपी 36.85 लाख करोड है WhatsApp पे मिलेगा स्मार्ट वाच के लिए वोइस कॉल सपोर्ट WhatsApp ने एक नया बीचा बिल शुरू करना शुरू कर दिया है जो Wear OS 3 स्मार्ट वाच के लिए वोइस कॉल सपोर्ट देता है नए अपडेट के साथ Samsung Galaxy Watch 4 और हाली में लाँच Galaxy Watch 5 के यूजर स्मार्ट फोन से ही 9.12.12 पर अपडेट करना होगा Samsung Galaxy Watch 4 और Galaxy Watch 5 WhatsApp वोइस कॉल के लिए एक अलग UI दिखाते हैं कारी मिली है कि WhatsApp के लोगों को सामानी कॉल से अलग करने के लिए Instant Messaging Platform से आने वाली कॉल को Contact डिटेल के तहर दिखाया जा रहा है कपिल शर्मा के साथ अन्बन को लेकर कृष्णा विसेक ने तोड़ी चुपे The Kapil शर्मा शो का तीसरा सीजन जल्दा आने वाला है बीते बुद्धबार को Sony TV ने वीडियो क्लिप शेयर करने कास्ट और उनके कैरक्टर के बारे में ज़ानकारी दी है लेकिन इस लिस्ट में सभी पहले के किरदार है वहीं शो में नई कास्ट एक्स्ट्रेस स्ट्रिष्टी रोज कपिल की लव इंट्रेस्ट गजल शर्मा का किरदार निभाते हुए दिखेंगी लेकिन इस लिस्ट में क्रिश्णा कहीं दिखाई नहीं दिये इसको लेकर तरह तरह की गॉसिप चल रही थी कि क्रिश्णा और कपिल में अन्बन हो गई हालांकि क्रिश्णा ने इसको लेकर अपनी चुपी तोड़ी है उन्होंने कहा कि पता नहीं कौन ऐसी अफवाहे फैल आ रहा है मैं और कपिल बहुत अच्छे दोस्त हैं आज रात को मैं और कपिल साथ में ऑस्ट्रेलिया जा रहे हैं I love him and he love me मेरा भी शो है वो और मैं शो में वापस आओंगा बिते दिर हमारे दोड़ा पुछे के सवाल का आप लोगों इस बहुत लोगों ने अपना जवाब में कॉमेंट सेक्शन में लिकर दिया था जिन्होंने पुछे के सवाल का जवाब दिया उनके नाम है बैदेनाथ ठाकुर, आकाश कुमार सिन्ना, शुश्री पटेल, राह पुछे के सवाल की ओर, आज का सवाल है कि क्या आप अपने शृत्र की सफाई विवस्ता से संतूस्थ हैं, अगर हां तो परशासन इसके लिए वहां क्या क्या कर रही है, अपना जवाब में कॉमेंट सेक्शन में लिकर जरूर बताया, साथ ही अपने शृत्र का नाम भी अपने बाद